फर्स्ट क्वेश्चन है, लंबी हड्डियों के सिरों पर लचीली संधाई गद्दियाँ किसकी बनी हुई होती है? तो जो लंबी हड्डियाँ होती है उनके सिरों पर जो लचीली गद्दियाँ होती है वो किसकी बनी हुई होती है? तो वो हो जाएगी, देखिए एक तो हड्डी होती है, तो हड्डी क्या होती है, थोड़ी हार्ड होती है, और एक जो होती है उपास्थि या कार्टिलेज जिसको बोलते हैं, तो वो क्या होती है, थोड़ी लचीली हड्डी होती है। ठीक है, तो यही क्या होती है, उपास्थि होती है जो हड्डियों के सिरों पर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में कुछ ऊतक जैसे कि पेशियां अन्य ऊतकों से अधिक सक्रिय होती हैं, जैसे ऊतकों की कोशिकाओं में कौन से कोशिकांक अपेक्षाकृत अधिक और बड़े होने चाहिए? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो ये कौन सी होती है, माइटोकॉन्ड्रिया अपेक्षाकृत अधिक और बड़े होने चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पर रेखित एवं ऐच्छिक पेशियां इनमें से कौन सी पाई जाती हैं? तो देखिए रेखित या ऐच्छिक, ऐच्छिक पेशियां किसे कहा जाता है, जिसको हम अपने मन से उसका जो कंट्रोल कर सकें और जिसको हम अपने मन से कंट्रोल नहीं कर सकते वो अनैच्छिक होती हैं। जैसे कि हृदय की धड़कन हम चाह कर नहीं रोक सकते, ठीक, वो अपने आप चलने वाली एक प्रोसेस है। फेफड़ा भी अपने वर्क करती रहती है, वो उसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता है, और यकृत भी अपनी प्रोसेस करती रहती है, उसमें भी हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं होता है। लेकिन हम अपने पैरों पर कंट्रोल कर सकते हैं, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, ऐच्छिक पेशी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे शरीर में रोमाभी उपकलाएं किस में मिल सकती हैं? तो जो रोमाभी उपकलाएं हैं वो ट्रैकिया, मस्तिष्क की पार्श्व गुहाएं या अंडवाहिनियों में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंत्रिका कोशिकाएं किस भ्रूणीय स्तर से बनती हैं? जो तंत्रिका कोशिका होती है वो कौन से भ्रूणीय स्तर से बनती है? तो आंसर क्या हो जाएगा, ये एक्टोडर्म से बनती हैं। अब देखिए यहाँ पर जो कंडरा होती है वो किसको किससे जोड़ती हैं?
दो चीज़ें होती है, एक होती है टेंडन और एक होती है लिगामेंट। तो लिगामेंट क्या होती है? बोन को बोन से जोड़ने का काम करती है और टेंडन जो होती है वो क्या करती है? बोन को मसल से जोड़ने का काम करती है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो कंडरा होती है वो क्या करती है? टेंडन कहलाती है। तो ये क्या हो जाएगी? पेशी से हड्डी को जोड़ने का काम करती है कंडरा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा लिम्फॉइड अंग नहीं होता? तो बात करें लिम्फॉइड ऑर्गन की, तो यहाँ पर थाइमस हो गया, टॉन्सिल हो गया, तिल्ली हो गई, तो ये सभी क्या होते हैं? लिम्फॉइड ऑर्गन होते हैं, लेकिन यकृत नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए एट्थ नंबर का, स्तनियों में कुफर कोशिकाएं किसमें पाई जाती है? जो कुफर सेल होती है ये किन में पाया जाता है? तो ये जो होती है लीवर होती है, इसमें पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो लीवर या हिंदी में इसको यकृत कहते हैं, यहीं पे पाई जाती है कुफर सेल। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीसोथीलियम नामक एपिथेलियमी स्तर किसके चारों ओर होता है? मीसोथीलियम नामक जो एपिथेलियमी स्तर होता है वह किसके चारों ओर पाया जाता है? तो बात करें इसमें देह गुहा के चारों ओर क्या पाया जाता है? मीसोथीलियम नामक एपिथेलियमी स्तर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके चारों ओर की कोशिका कला को सार्कोलेमा कहते हैं? ऐसी कौन सी कोशिका कला है जिसको, जिसके चारों ओर जो है सार्कोलेमा कहा जाता है कोशिका कला को? तो वह क्या हो जाएगा? पेशी तंतु। इन कोशिका कला को सार्कोलेमा कहा जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर स्नायु के बारे में, तो देखिए हमने कंडरा के बारे में देखा था, तो कंडरा क्या करती थी? पेशी को हड्डी से जोड़ने का काम करती थी। अब यहाँ पर स्नायु के बारे में आपको बताना है कि ये किसको किसको जोड़ती है, तो ये हड्डी को हड्डी से जोड़ने का काम करती है स्नायु। ठीक, याद रखिएगा दोनों ही इम्पॉर्टेंट है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्थैतिकता या होम्योस्टैसिस नामक जो पारिभाषिक शब्द है इसका उपयोग किसके विवरण में होता है? इन दो शब्द है, इसका उपयोग हम किसमें करते हैं?
तो देखिए बात करें इसकी तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर जो भी जैव तंत्र होते हैं या उसकी जो प्रवृत्ति के जिसमें किसी भी परिवर्तन के लिए एक अवरोध होता है ताकि जो संतुलन की अवस्था बनी रहे, तो इसके लिए हम लोग समस्थैतिकता या होम्योस्टैसिस नामक जो वर्ड है इसका यूज़ करते हैं, ठीक, ताकि संतुलन की अवस्था बनी रहे। नेक्स्ट है, हिस्टामिन का स्रावण करने वाली जो कोशिकाएं हैं वह कौन सी है? हिस्टामिन, तो यहाँ पर जो भी संयोजी ऊतक होते हैं वो क्या करती है? हिस्टामिन का स्रावण करती है। अब देखिए यहाँ पर स्नायु, स्नायु जो क्या करती है? हड्डी को हड्डी से जोड़ने का काम करती है, और कंडरा जो कि मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने का काम करती है। तो ये जो दोनों टिश्यूज हैं वो किस तरीके की टिश्यू है यहाँ पर? तो देखिए ये जोड़ने का काम कर रही है यानी कि संयोजी करने का काम कर रही है, तो ये क्या हो जाएंगे? संयोजी ऊतक हो जाएंगे। नेक्स्ट है, इन, इनमें से कौन सा एक प्रकार का ऊतक है? तो इनमें कौन सा आंसर हो जाएगा? तो देखिए इनमें से कौन सा एक टिश्यू है? तो जो हमारी ब्लड होती है ये एक तरीके की टिश्यू है, ठीक, और ये तरल संयोजी ऊतक होता है, ठीक, लिक्विड यहाँ पर होता है ये, इसलिए इसको तरल संयोजी ऊतक कहा जाता है, लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू कहा जाता है। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर, तो हृदय पेशियां रेखित होती है और इनके जो पेशी तंतु होते हैं उनके बारे में पूछा है कि ये किस तरीके की इनमें जो पेशी तंतु होता है लीवर में, हृदय की पेशियां में, हार्ट की पेशियां में, मैं सॉरी लीवर बोल दी थी। यहाँ पर जो हृदय पेशियां होती है वो रेखित होती है, तो इनमें जो पेशी तंतु होता है वह किस प्रकार का होता है? तो वो हो जाएगा अनैच्छिक होता है और बहुकेंद्रीय होता है। सेवेंटीन नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर, हैवर्सियन नलिकाएं और तंत्र कहाँ पाए जाते हैं? तो हैवर्सियन नलिका और जो तंत्र होती है ये केवल स्तनियों की हड्डियों में पाए जाते हैं, ठीक, केवल स्तनों की हड्डियों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मास्ट कोशिकाएं किसमें होती हैं?
तो ये देखिए जो संयोजी ऊतक होती है यहीं पर मास्ट कोशिकाएं होती हैं। अब फिर से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर समस्थिकता के बारे में पूछ रहा है। समस्थिकता में क्या होता है? तो इनमें का जो शरीर होता है, शरीर के अंतः वातावरण को नियमित दशा में बनाए रखा जाता है यहाँ पर। नेक्स्ट है यहाँ पर हड्डियों को कठोर बनाने वाले जो लवण होते हैं मुख्यतः कौन से हैं? तो जो भी हड्डी है उसको कठोर बनाने वाले जो लवण हैं वह देखिए कैल्शियम, मैग्नीशियम और फॉस्फेट्स हैं। ठीक, option number A calcium, magnesium और फॉस्फेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय पेशियां कैसी होती है? हृदय की जो पेशियां होती है वो तो ऐच्छिक होती हैं, और आप देखिए इनमें से फाइंड करिए कि वो रेखित होगी कि अरेखित होगी। तो देखिए ये अनैच्छिक होती हैं। ठीक, तो स्वतः उत्पादित प्रेरणा द्वारा उत्तेजित या रेखित एवं अनैच्छिक होती हैं, क्योंकि हमारे इसमें जो भी यह नियंत्रण नहीं होता है इसीलिए क्या हो जाएगी, अनैच्छिक हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मास्ट कोशिकाएं किस पदार्थ का स्रावण करती हैं? तो जो भी मास्ट कोशिकाएं होती है वो हिस्टामिन, हिपैरिन और सीरोटोनिन, ये तीनों ही जो है पदार्थों का स्रावण करती हैं मास्ट कोशिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड्डी में कौन सा लवण सबसे अधिक होता है? तो हड्डियों में बात करें तो यहाँ पर जो कैल्शियम फॉस्फेट है ये सबसे अधिक पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिस्टियोसाइट्स होती हैं, तो ये होती है माइक्रोफेजेस। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनियों की अस्थि उपास्थि से किसकी उपस्थिति में भिन्न होती है? जो स्तनियाँ होती हैं उनकी जो अस्थि होती है वो उपास्थि से किसकी उपस्थिति में भिन्न होती हैं? तो ये क्या हो जाएगा, हैवर्शियन जो नलिकाएं होती है वो भिन्न होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थि को पेशी से जोड़ने वाली जो रचना है वह कौन सी है? तो स्नायु की बात करें तो स्नायु में क्या होता है, हड्डी से हड्डी जुड़ती है और जो कंडरा होती है उसमें क्या हो जाता है, जो अस्थि और पेशी आपस में जुड़ते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन की कमी से क्या होता है? प्रोटीन की कमी से दो रोग होते हैं, एक तो होता है मैरेस्मस होता है और दूसरा होता है क्वाशियोरकर। तो जो मैरेस्मस होता है वो छोटे बच्चों में होता है, जीरो से एक साल के जो बच्चे होते हैं उनमें मैरेस्मस देखने को मिलता है। और थोड़े बच्चे बड़े होते हैं एक साल के बाद तो उनमें अगर प्रोटीन की कमी होती है तो उसे क्वाशियोरकर रोग कहा जाता है। इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ्लाटॉक्सिन नामक जो खाद्य विषाक्तता है वो किसके कारण होता है? तो एफ्लाटॉक्सिन जो खाद्य विषाक्तता है वो कवक के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, गर्भवती महिलाओं को दैनिक आहार में कितनी मात्रा में आयरन की संतुष्टि की गई है? तो प्रतिदिन जो गर्भवती महिला होती है उनको प्रतिदिन कितनी मात्रा में आहार जो है आयरन लेनी चाहिए? तो वो क्या हो जाएगा? चालीस ग्राम। नेक्स्ट है, इनमें किसमें सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है? तो इन चारों ऑप्शन में से किसमें सबसे अधिक प्रोटीन की मात्रा देखने को मिलती है? तो बात करें इसकी तो क्या हो जाएगी? मछली। मछली में बहुत अधिक इसमें प्रोटीन रहता है। नेक्स्ट है, किस पदार्थ के ऑक्सीजन से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो बात करें इसमें, इनमें से बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगी? वसा। ठीक, किस पदार्थ के ऑक्सीजन से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो वर्षा के। जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो इंस्टेंट एनर्जी देने का काम करता है, वर्षा से भी होता है, लेकिन जिस दिन हम लोग फास्ट रहते हैं तो उस समय ये एनर्जी रिलीज करने का काम होता है, क्योंकि उस समय हम कार्बोहाइड्रेट नहीं खाए होते हैं तो ये वसा हमारे शरीर में प्रेजेंट रहता है और इसी से हमें एनर्जी प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राम वसा के ऑक्सीकरण से कितने कैलोरी ऊर्जा मिलती है? एक ग्राम अगर हम लोग वसा लेंगे तो हमें कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलेगी? आंसर क्या हो जाएगा? 9.3 कैलोरी। अगर एक ग्राम हम वसा का ऑक्सीकरण करेंगे तो उससे एक कैलोरी ऊर्जा मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, शरीर में कौन सा जल का कार्य नहीं है? तो यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन नंबर डी है, जल अम्ल क्षार संतुलन में निष्क्रिय भूमिका का निर्वहन करता है, ये जल का काम नहीं है। जल का क्या क्या काम है देखते हैं। पहला, यह एक आदर्श विसर्जन माध्यम होता है, तो बिल्कुल सही है। स्वयं जल में चक्र गति होती है, सही है। जल स्वयं एक मेटाबॉलिक पदार्थ का कार्य करता है, ये भी सही है, लेकिन ये ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ही गलत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रोटीन के निर्माण में किस तत्व की आवश्यकता होती है? जो हमारी बॉडी में प्रोटीन बनती है उसके लिए कौन से तत्व की आवश्यकता पड़ती है? तो क्या हो जाएगा? नाइट्रोजन। यहाँ पर देखिए अगर हम लोग कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो कार्बोहाइड्रेट में क्या होता है? कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है। और प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन में नाइट्रोजन होता है और यहाँ पर कार्बन भी होता है, हाइड्रोजन भी होता है और ऑक्सीजन भी होता है। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा क्या आ जाती है? नाइट्रोजन आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन तथा साइटोक्रोम का घटक कौन सा है? हीमोग्लोबिन और साइटोक्रोम का जो घटक है वह क्या है? आयरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति केवल दूध, अंडे और रोटी पर गुजारा करे तो उसे कौन सा रोग हो सकता है? तो देखिए उसको स्कर्वी रोग हो सकता है। स्कर्वी किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की कमी होता है, सी होता है। तो विटामिन सी किससे मिलता है? खट्टे फलों से, और सबसे ज़्यादा आंवला से मिलता है, और कुछ सब्जियों से भी हमें थोड़ी बहुत मात्रा मिल जाती है। लेकिन यहाँ पर वो जो व्यक्ति है वो सब्जी तो खा ही नहीं रहा है, दूध, अंडे और रोटी ही खा रहा है, तो उसे स्कर्वी रोग हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक जो विटामिन है वह कौन सी है? रक्त का थक्का जमाने के लिए तो ये जो होता है विटामिन के होता है। और यहाँ पर देखिए जो विटामिन के है इसी का रासायनिक नाम है नेप्थोक्विनॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए का उत्कृष्ट स्रोत क्या है? विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वह है रेटिनॉल। और विटामिन ए की कमी से क्या होता है? रतौंधी रोग होता है। और जो हम रात में थोड़ी बहुत देख पाते हैं वो विटामिन ए की ही कारण होता है। और ये जो डब्ल्यू बी सी होती है, प्रतिरक्षा प्रणाली, इसको भी बढ़ाने का काम करता है विटामिन ए। तो विटामिन ए किस में पाया जाता है? तो देखिए जितने भी यहाँ पर जो पीले फल होते हैं, ठीक, उसमें भी पाया जाता है। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा पाया जाता है धनिया पत्ती से, ठीक है। आगे बात करें विटामिन सी की, तो विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है वो होता है एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक। और इसका जो सर्वोत्तम स्रोत है मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, तो क्या हो जाएगा? एक तो होता है आंवला और सबसे ज़्यादा हो जाएगा कागजी नींबू। नेक्स्ट है यहाँ पर थायमीन। थायमीन का सर्वोत्तम स्रोत क्या है?
जो बी कॉम्प्लेक्स होती है उसमें बी वन जो होता है वही होता है थायमीन, और इसके लिए जो सर्वोत्तम स्रोत है, सोर्सेस है, वो कौन सी है? काजू, ठीक है, काजू है। अब देखिए यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट के बारे में पूछ रहा है कि सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट हमें किससे प्राप्त होती है। तो बात करें इसमें तो सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट हमको यहाँ पर मेज़ से प्राप्त होती है, मक्का से प्राप्त होती है, चाहे मेज़ से प्राप्त होता है यहाँ पर। अब आगे देखिए, निम्न से किस रूप में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कार्य करते हैं? जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होते हैं जिसमें बी वन हो जाता है, B two, B three, B five, B nine होता है, बी सिक्स होता है, बी ट्वेल्व होता है, ये सब बी कॉम्प्लेक्स हैं, ठीक। तो ये क्या काम करते हैं? तो ये हो जाएगा सह एंजाइम की तरह ये काम करते हैं। नेक्स्ट है, मध्यम वसा बनती है। जो मध्यम वसा बनती है वो किसमें बनती है? ग्लिसरॉल एवं वसीय अम्ल से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसमें सुक्रोज शर्करा पाई जाती है? तो यहाँ पर सुक्रोज शर्करा किसमें पाई जाती है? गन्ने में पाई जाती है। और फ्रुक्टोज शर्करा जितने भी फ्रूट्स होते हैं, यानी कि शहद जो होती है फ्रूट से मिलता है, तो यहाँ पर फ्रुक्टोज जो होता है वो शहद से बनता है और जो सुक्रोज शर्करा है वो गन्ने से। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्टी फाइव नंबर का, कौन सा कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड होता है? तो ये क्या होते हैं? ग्लूकोज हो गए, गैलेक्टोज हो गए, ये क्या होते हैं? मोनोसेकेराइड्स होते हैं।